जैसा कि आप जानते हैं, इन्शाल्ला, थोड़े दुनों में हमारी एकॉनोमी बहुत पावरफुल एकॉडिमी हो जाएगी पाकिस्तान अजीन बनेगा, अजीन बनेगा आज हम बात करेंगे शोय बक्तर दौरा भारत से मांगी गई खहरात की पाकिस्तानी मीडिया की गहरी गई में गुष्ने वाले चमतकारी हात की और इस पशुल के आकारवाले देश की जाट बराबर उकात की ये बच्चा मेरा पोता इसकी गांज होने के लिए पान ली नी है जो ना कर सकता था मैंने किया अबे साले शनभर के लिए मुझे विचार आया कि पाकिस्तान पे ये वीडियो नहीं बनाते हैं मुझे नहीं लगता उन्हें मेरे लिए फुरसत होगी जैसे पाकिस्तान के रेलवे मंत्री ये किसी कम उमर वाली टिक टोक कन्या को नंगी वीडियो भीजने में बीजी है उसके साथ वीडियो सेक्स चैट करने में बीजी है अच्छे मेरे बात सने इसके बाद है साइस एंट टेकनोलोजी का सक्तिमान गनित का गंगादर मंत्री फवाद चोधरी बीजी सैडूल में ये केवल अपने पापो की और बापो की गिंती करता है और उसमें भी कन्फ्यूज हो जाता है एक करोड पाँच लाग उन्नीस हजार और इसके बाद जो इसे खाली समय मिलता है उसमें ये टिक टोक वीडियो बनाता है बीट पे बूटी हिलाता है ये लूड वसल में पाकिस्तान का साइंस एंट टेकनोलोजी मिनिस्टर है जब भारत चंदरियान भेजता है पाकिस्तान के विदेश मंतराले की केवली इतनी सी डूटी रहती है कि तालिबान जैसे आतंकवादी संगठनीन की सरकार के मुह में प्रेम भरीदार मारते रहें ताकि आतंकवाद की शेतर में इनका देश दिन दुगनी रात चुगनी तरक्ये कर सके पाकिस्तान का विदेश मंतराले पहले भी विवादों के गेरे में रहा है हाल ही में तालिबान से जुड़े कुछ लोगों से पाकिस्तान के विदेश मंतरी ने मुलाकात की थी औरंत में आता है पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर जिसके स्वेम पंखे फटे पड़े हैं जिस कुर्सी पर बैटके ये भारत पे एटम बम चलाने की धमकी देता है बिल्कुल उसी कुर्सी पर कोई भी टिक्टोक स्टार जाके बैट जाती है उसके बाद वो भारतिये गाने चलाती है उन भारतिये गानों पर टिक टोक वीडियो शूट करती है पाकिस्तान के प्रदान मंतरी इमरान खान की कुरसी मजाग बनकर रह गई है एक टिक टॉक गल का उस कुरसी पर बैटना बताता है कि इमरान खान कितने बेबस हो गए है बड़ी दूविदा है अटमबं मनाने वाला देश आज के दिन कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए वेंटिलेटर नहीं बना पा रहा जो मुल्क एटमबं बना सके उसके लिए तो एसान थारा वेंटिलेटर बनाना कितना मुश्कल है लेकिन बदकिस्मती से हमने ये कभी इसका परतवज़ोरी दी मुह से मुंफलली तूटनी रही है गट्र से अक रोट टोड़े आखिया सबसे पहले भारत को गाली देने के लिए कश्मीर के नाम पे अपनी गांड पीटो फिर कोई समस्या आये तो भारत से भीक मांगो मैं कहूंगा बिल्कुल इसी पॉलिसी का पालन करते हुए शोई बक्तर ने भीक मांगिया भारत से दस अजार बेंटी लेटर्स की और बहुत सारे पैसे की यही लोजिक रहता है समस्या कोई भी हो निवारन एक ही होगा पाकिस्तान अंदुस्तान की सीरीज हो जाए क्या पाकिस्तानी आतंगवादी आपके मुंबई में गुशे हैं क्या उन्होंने 26 गयारा जैसा आतंगवादी हमला किया है जिसमें कई सो लोग मारे गई है कोई बात नहीं हमारे पास आपकी सारी समस्याओं के समाधान है पाकिस्तान और हिंदुस्तान दोनों किर्केट मैच खेलेंगे सब कुछ ठीक हो जाएगा पाकिस्तानी और हिंदुस्तानी प्लेयर आपस में लोड़े से लोडा भिडाएंगे गर्मी पैदा करेंगे इससे इन को प्लीस फासिलिटेट करें तरीके कार बताइए यह वो जजबा है जो हमने 65 की जंग में देखा, 71 की जंग में देखा, पाकिस्तान का बाप परमो दुबे, बहुत बहुत शुक्रिया अब्दलगफार, जीते रहे ये, बहुत ज़ादा जजबाती हो रहे हैं, ये, सब देशों के अपने तरीके हैं करोना वाइरस से लड़ने के जह मैंने ये चीज समझी है कि पाकिस्तान वाले लोग स्वैग में जीते हैं, जब उन्हें अच्छे से पता है कि ये बिमारी चाइना से आई है, फिर भी इन लोगों को इस माहमारी से लड़ने के लिए कुछ भी समान चाहिए होता है, तो वो भी ये चाइना से मंगवाते हैं कहलाता है, बिस्मिल्लाय रह्मान रहीम, असला बरूद नाजरीन, प्रोग्राम पाकिस्तान मुलुक की गाण में पूरा ब्रमांड के साथ मैं हूँ आपका मेजबान, मसूद अजर्दल्ला, मतलब नल्ला, ये एंडिया वाले मुझे जो चाहे बोल ले, दोनों एक ही बात है, नाजरीन इस दपाहम रिव्यू करने वाले हैं एक नया मास्क जो मेरे भाईजान मेरे लिए लाए है, शुक्रिया भाईजान, हाँ भाईजान ही रिन उस तरफ गया है, तो ये मैं पहन के देखता हूँ, बड़ा ही मुलायम है, कुछ चिपचिपा सेंपू जैसा जैलि आज़र होगा, या फिर जागे मेरे इस्टाग्राम अकाउंट फोलो करें यह निवार यह है धन्यवाद